नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आपका जन्म कुम रासी में क्यों हुआ है और कुम वाले होते कैसे हैं आज हम आपके साथ तमाम बातों को साजा करेंगे तो चलिए सुरुआत करते हैं अगर हम जोतीष की माने तो कुम रासी वाले दिल के बहुत ही साफ और बहुत ही वफ़दार होते हैं भचकर की एक्यारवी रासी है कुम रासी और इनका मालिक सनिदेव स्वेम है गुम्रासी वाले लोग अपने सुभाब के सोयम मालिक होते हैं अपनी लाइफ में ये खुस रहने वाले किसी से कोई उमीद ना रखने वाले होते हैं अपनी जिंदिकी को बहुत ही अच्छे तरीके से जीते हैं और हर एक पल का आनंद लेते हैं किसी का बुरा भी नहीं करते और किसी से ज़रुत से ज़्यादा ये मतलब भी नहीं रखते इनकी बातें बहुत अच्छी होती हैं बहुत प्यारा इंसान होते हैं बातें बहुत अच्छी करते हैं नेचर एकदम से साप होता है हलांकि जल्दी किसी से दोस्ती नहीं करते लेकिन जो भी इनसे बाते एक बार कर ले वो चाहेगा कि हर बार इनसे ही बाते करे या फिर इनसे दोस्ती जरूर करे अगर ये किसी से दोस्ती करते हैं तो दोस्ती को कभी भी तोड़ते नहीं और विस्व सुनिता बनाए रखते हैं इन्हें किरोध जल्दी आता हुए तोरे से तुनक मिजाज होते हैं कभी कभी करुधित ज्याधा हो जाते quien और जब ये रोधित हो तो इनहें मनाए जटना उतना ही ये करुध्य में और जाएंगे इसलिए मनाना नहीं चाहिए ये खुद ही कुछ देर में ठीक हो जाते हैं, सारे गिले सिक्वे, खुद ही कुद समाप्त कर देते हैं, यानि बातों को ना खीचने वाले, लेकिन अगर कोई दुस्मनी करें, तो लंबी गांठे जरूर लग जाती है, ये उन्हें छोडते नहीं, और ऐसे लोगों से कभी कामलों में, इनके पास बुद्धी है, और बुद्धी की सहायता से ये धन कमा ही लेते हैं, छोटी-छोटी चीजें इनको बहुत खुश कर जाती है, पार्टनर्सिप में भी वखुवी काम करते हैं, वैसे एक अच्छी खिलारी भी होते हैं, इनको ज़्यादा तर ऐसे छे लोगों का साथ मिले, जैसे कि एक नेता, टीचिंग वाला छेतर या ऐसा छेतर जहां लोगों को समझाने का कार दिया जाए, बहुत सारे इनके फॉलोवर हो, ऐसा ही छेतर इनके लिए बेहतर होता है, ऑफिस में जैसे अगर जौब करें, तो ये बेहतर तरीके से कर सकते है यानि कि यहां पर भी अपना जादू चलाते हैं, बेफसाई हैं, तो भी इनका जज्जमेंट बड़ा लाब देने वाला होता है, क्योंकि सोच विचार कर ही निरने लेते हैं, इनका जीवन बहुत ही खुबसूरत होता है, लेकिन प्रेम जीवन और भी ज़्यादा खुबस ना, हर इक्षा पूरी आपकी लाइफ में होती जाती है, क्योंकि आप जो चाहते हैं, लगवा वही होता है, आपका सिक्थ सेंस बहुत एक्टिव होता है, और भविस में होने वाली घटनाओं का पुर्वा भास हो जाता है, तो कुम रासी, वायु तत्त्त की स्थिर रासी है, और दूसरी बात, ये थोरे सरमीले और सांथ भी होते हैं, लेकिन सनकी होते हैं तो उरजावान भी होते हैं, बुद्धिमान होते हैं, सबकी मदद करना या दो वक्षों के बीच हुए जगड़े का निप्टारा करना इन्हें आता है, हमेशा एक्साइटेड रहते हैं, मानसिक उत्तेजना अगर ना हो तो उप जाते हैं, इनको बोरिंग सी लाइप पसंद नहीं आती, अच्छे बिचारक प्रगती सील और मानवता वादी होते हैं, हमेशा लोगों से घिरे रहना इन्हें अच्छा लगता है, और अपनी भावनाओं को ये खुल कर सबके सामने जाहिर नहीं कर पाते, लेकिन अपनों से प्रेम करने वाले होते हैं, पहले इनका परिवार होता है, फिर दुनियादारी, मिलनसार होते हैं, बहुत सेंसेटीव होते हैं, मजबूत बिचारों वाले होते हैं, और जिन से प्रेम करें, उनके लिए जान तक देने को तयार होत कि इमंदारी से पैसा कमाते हैं और अपनी प्रतिभा को यह चाहते हैं कि साजा करें लोग भी इनका इनके तरह को कर पैसा कमाएं कई बार होता है कि आपके भोलेपन का लोग फायदा होते हैं उठाते हैं आपके बहुत सारे फॉलोवर या फिर अनुयाई होते हैं जो हमेशा आपको ये समझ लीजे कि चने के जार पे चढ़ा कर अपना रास्ता निकाल कर आगे बढ़ जाते हैं और कई बार आप वहीं रह जाते हैं तो इस चीज को आपको समझना होगा और ज़्यादा जरुस से ज़्यादा चापलूसों के मद्ध रहने से बचें कमजोरी क्या है लापरवा हो जाते हैं अपने इमोशन को ताक पर रख देते हैं तो ये चीजें लापरवा होना जिद्धी होना ये कई बार आपके लिए अच्छा नहीं होता तो इन चीजों पर आपको ख्याल रखना ही चाहिए कुम्रासी वाले किस-किस नच्छत्र से मिलकर बने हैं आज हम उसके बारे में भी बताएंगे अगर हम इनके बैक्तित्व की बात करें तो तरक संकत होते हैं विचारक होते हैं इनका दृष्टिकोन भीड से हटकर होता है लीक से हटकर होता है क्योंकि ये दूरदर्सी होते हैं और लीक से हटकर सोचना इनके लिए सामाने बात है ये कभी भी अपने स्टेटरस को फॉलो नहीं करते अपने मन और बाहरी जगत दोनों तरह से स्वतंत्र रहना इनको अच्छा लगता है मिलनसार होते हैं, समाजिक होते हैं और ये अदुती होते हैं कई बार तो इनके बारे में कहा जाता है कि कुम्ब वाले किसी के सगे नहीं होते पर मित्रों के मामलों में वफादार होते हैं जोरत की घड़ी में हमेशा मित्रों का सपोर्ट में खड़े रहते हैं चाहे आधी रात में ही कोई कुम्ब वालों को आबाज ही क्यों न दे दे हमेशा आगे बढ़कर अगर इन्होंने कोई गल्तियां की है तो ये स्विकार करते हैं हिचकते नहीं है और दूसरा जब सतंस्ता की बात आती है तो अपने मन के अनुसार अगर कोई कहे कि जबरदस्ती माफी मांगो तो नहीं मांगेंगे इसे भी होते हैं इनके अंदर हाथ से भरपूर होता है थोरे बातुनी होते हैं इन्हें बाते करना पसंद है इनके पास बहुत सारे टॉपिक होते हैं बात करने के लिए अगर किसी के साथ इनका लगा हो तो चतुराई से भरे मस्ती में रहने वाले और साथ ही अच्छे सुरोता भी होते हैं सामने वालों की बातों को भी सुनते हैं लेकिन वक्ता बहुत अच्छे होते हैं क्योंकि इनकी बाते तो पूरी दुनिया सुनती है इनके अंदर बहुत सारी भावनाएं छुपी होती है इनके मन में क्या चल रहा है इनके मन में क्या है साइध ही आपको कभी बताएं क्योंकि इनके दिल की बाते कोई नहीं जान सकता साइध इस वर ही जाने या वो भी नहीं क्योंकि दिल के राज हमेशा राज ही रखते हैं अब चुकि ये सनकी भी होते हैं दूसरों को अपने साथ बानते तो हैं लेकिन बंधते नहीं हैं हमेशा जीवन में कुछ नया चाहिए एक ही इस्तिती में रहना पसंद नहीं ज्यादा भावुक नहीं होते भावनाओं में बेहना इन्हें नहीं आता क्योंकि ये चीजों को तर्क संगत ठंग से ज्यादा देखना पसंद करते हैं कुम रासी के अंतरगत घनिष्टा नशतर के दो चरन सद्विसा नशतर के चार चरन और पुर्वा भादर परदर नशतर के तीन चरन आते हैं तो अगर आप कुम रासी के हैं, आपका जन्म घनिष्टा नचतर के तिरती चरन में हुआ है, तो आप कुम रासी के अंतरगत आते हैं, क्योंकि घनिष्टा नचतर के पहले दो चरन मकर रासी के अंतरगत आते हैं, तो घनिष्टा नचतर के तिरती चरन में आपका जन्म हुआ है तो आप अच्छे लक्षनों से युक्त और जीवन में बेहतर करने का प्रयास करने वाले होते हैं अगर आपको संदर मधुर्भासी वक्त होते हैं यानी आपका जन्म हुआ है तो चीजों को बेहतर ढंग से समझते हैं समाज में अच्छा बेभार रखते हैं और काम के प्रती गंभीर भी होते हैं अगर सत्विसा नच्छत्र के तिरती चरण में आपका जन्म हुआ है तो आपकी वानी थोरी कठोर हो सकती है लेकिन आप गौर वर्ण के बलिष्ट सरीर वाले घने बालो वाले होते हैं सत्विसा नशत्र के चतुर्थ चरण में अगर आपका जर्म हुआ है कुम्रासी के हैं तो आपके सोचने की सक्ति बहुत मजबूत होती है इमंदार होते हैं संसिटिव होते हैं दयालू होते हैं कुम्रासी वाले अगर आप पुर्वा भादर प्रद नच्छत्र में आपने जर्म लिया है तो पुर्वा भादर प्रद नच्छत्र के पर्थम चरन में जर्म लेने वाला कुम्रासी वाला बढ़ा ही बहुत बहादूर होता है और समय आने पर बीरता भी दिखाता है अगर आपका जन्म पूर्वा भादर प्रद नच्छत्र के दूती चरन में हुआ है तो आप ग्यानी होते हैं और अपने ग्यान से समाज को रौसनी देते हैं पुर्वा भादर परद नच्छत्र के 33 चरन में जन्म लेने वाला कुम्रासी का व्यक्ति हमेशा तरक्की करने वाला सिर्फ अपना ही नहीं अपने साथ साथ अपने महले का अपने सहर का अपने गाउं का विकास करने वाला होता है तो हमने आपसे साजा किया कि कुम रासी के अंतरगत तीन नच्छत्र हैं घनिष्टा नच्छत्र के दो चरण सत्वीशा नच्छत्र के चार चरण और पूर्वा भादर पर नच्छत्र के तीन चरण इसके प्रभाव भी बताएं उमीद है आपको पसंद आ रहा होगा पसंद आए तब लाइक कर सब्सक्राइब करें अपनों से सेर करें कमेंट करें धन्यवाद हम फिर मिलेंगे